आज मेरे हजबन का दिल हो रहा है चिकन खाने का फिर गया फिर मैंने उनको एक बहतरी कोर्मा बना कर खिलाया घर में आ रहे मेमानों के लिए आप ये दावत वाला दानेदार चिकन कोर्मा बनाईए रेसिपी देख लेते हैं एक खुला बरतन ले पतीला या कड़ाई उसमें ऑईल डालते हैं थोड़ा जादा ही जाएगा क्योंकि दानेदार कोर्मा बना रहे हैं पाइन चोप अनियन डालकर लाइट गोल्डन ब्राउन करेंगे प्याज लाइट गोल्डन ब्राउन हो गई है बहार निकाल लेंगे गरम मसाले तेज पता लॉंग हरी लाइची तोड़कर दालेंगे और जीरा ये सबी ओईल में डालना है चिकन अच्छे से वोश करके डालेंगे पहले फ्राई कर लेंगे ओईल में जिंजर गालिक पेस्ट रैट करेंगे और भून लीजिए इस कलर का हो जाओर अच्छे से भून जाए तो कुछ पाउडर मसाले जैसे लाल मिच पाउडर दनिया पाउडर हल्दी पाउडर खश् पाउडर नुसार और अब दही आट करना है मिक्स करेंगे और कवर करके पकाएंगे पांच मिनट यह काजू बदाम और खशकश का पेस्ट डाल कर अच्छे से मिला देंगे जो अनियन प्राउन कीती उसको दरदरा कोट कर दालना है मिला देने के बाद कवर करके दो मिनिट पकाएंगे थोड़ा सा केवरा वाटर और जो गरम असाले दिखाए तो उसका पाउडर एड़ करना है यहां ग्रेवी जितनी पतली आपको चाहिए उतना पानी आड़ कीजिए और कवर करके बस दो मिनिट के लिए स्लो गेस पर पका लें दावतों वाला लजीज दानेदा कोर्मा त्यार है वहतरीं चिकन कोर्मे को खाईए नान रोटी के साथ फैमली के साथ इंजोई कीजिए वीडियो को लाइक कीजिए अल्ला हाफिस